Hello friend, welcome you on my YouTube channel LEARNSWAY. दोस्तों, इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक Fuse Materials को लर्न करने वाले हैं। दोस्तों, फ्यूज में कौन-कौन से मटेरियल यूज होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज क्या है, वो भी इस वीडियो में हम देखेंगे। दोस्तों, जो Fuse Material है उससे एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते ही आते हैं, उसको हम एक बहुत ही शानदार ट्रिक से उसको लर्न करेंगे, जिससे आप एग्ज़ाम में इजीली क्वेश्चन कर लें। तो दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Fuse Material, Fuse Material होता क्या है? In electrical and electronics engineering, a fuse is an electrical safety device that operate to provide overcurrent protection of an electrical circuit. Its essential component is a metal wire or strip that melt when too much current flow through it, thereby stopping or interrupting the current. दोस्तों, जो Fuse Material होता है यह इलेक्ट्रिकल डिवाइसेज में एज ए सेफ्टी कंपोनेंट या, या डिवाइस के रूप में यूज करते हैं। सेफ्टी किस रीजन में होता है दोस्तों? जब हम क्या करते हैं, कोई भी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट आप ऑपरेट करते हैं उसमें किसी रीजन वश क्या होता है, ओवर करंट हो जाता है। ओवर करंट जैसे होगा तो उसकी लिमिट से ज़्यादा हो जाएगी, उस केस में हमारा क्या करता है, जो फ्यूज हो जाता है वो ब्लो हो जाएगा और जो भी आपका इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल सर्किट है वो क्या हो जाएगा, प्रोटेक्ट हो जाता है। तो दोस्तों, जो फ्यूज होता है यह एक कंपोनेंट या मेटल वायर या स्ट्रिप होता है, जो क्या होता है, जैसे ही करंट हाई हो गया वो क्या हो जाता है, मेल्ट हो जाता है, जिससे जो करंट फ्लो हो रहा था वो क्या हो जाता है, स्टॉप हो जाता है, जिससे आपका जो भी डिवाइस है वो क्या हो जाता है, सेफ रहता है। तो इसी जो Fuse Material है उसी को हम लर्न करेंगे कि जो फ्यूज बनाने में हम मटेरियल कौन-कौन सा यूज करते हैं और उसका रीज़न क्या है। दोस्तों, Fuse Material should have the following desirable characteristic. दोस्तों, जो Fuse Material होनी चाहिए उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होनी चाहिए? पहली कैरेक्टरिस्टिक है low melting point. Low melting point, तो लो मेल्टिंग पॉइंट का जो मटेरियल होता है वो क्या होता है, टिन और लेड होता है। सेकेंड प्रॉपर्टी होनी चाहिए हाई कंडक्टिविटी। जो आपका Fuse Material होना चाहिए या जिससे फ्यूज डिजाइन करते हैं वो क्या होना चाहिए, हाई कंडक्टिविटी होनी चाहिए। तो जो हाई कंडक्टिविटी के लिए कौन से मटेरियल होते हैं, सिल्वर और कॉपर।
नेक्स्ट है free from deterioration due to oxidation. जो भी आपका मटेरियल होना चाहिए जो फ्यूज में यूज करते हैं वो ऑक्सीडेशन से क्या होना चाहिए, फ्री होना चाहिए। तो उसका क्या एग्जांपल है, सिल्वर। नेक्स्ट है जो भी आप मटेरियल यूज कर रहे हैं फ्यूज डिजाइन करने के लिए, अगर कॉस्ट के एस्पेक्ट से देखें तो उसकी कॉस्ट क्या होनी चाहिए, लो होनी चाहिए। तो उसका जो एग्जांपल है लेड, टिन और कॉपर। तो दोस्तों ये जो फ्यूज मटेरियल है इसकी ये चार करेक्टरिस्टिक है, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, approximate relation between fusing current I and diameter D of the wire is. दोस्तों जो आप फ्यूज मटेरियल फ्यूज डिजाइन करते हो तो उसका जो मटेरियल है वायर की, उसकी डायमीटर क्या है, उसके अक्रॉस जो करंट फ्लो कर रहा है उसके बीच में एक रिलेशन होता है। क्या होता है, I equal to के कोई कांस्टेंट है D to the power three by two. तो दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है, इसको आप याद कर लीजिएगा, I equal to K D to the power three by two. Next important point क्या है, फ्यूजिंग फैक्टर। फ्यूजिंग फैक्टर क्या होता है, it is the ratio of minimum fusing current to the current rating of the fuse element. तो यहाँ से लिख सकते हैं fusing factor equal to minimum fusing current divide by current rating of the fuse. दोस्तों ये भी रिलेशन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको भी आप याद रखेंगे। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, trick to remember material. दोस्तों जो फ्यूज में मटेरियल यूज होता है उसको हम याद करने के लिए यहाँ पे एक trick यूज करेंगे। दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग trick है, उस trick से आप आसानी से लर्न कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। दोस्तों जो पहला मटेरियल यूज होता है वो क्या होता है, सी। सी से क्या होगा दोस्तों, आप बता सकते हैं सी से क्या हो जाएगा, कॉपर। नेक्स्ट है ए, ए से क्या हो जाएगा, एल्युमिनियम। जो थर्ड मटेरियल है दोस्तों टी, टी से क्या हो जाएगा, टीन। नेक्स्ट फोर्थ मटेरियल क्या हो जाएगा फ्रेंड, एल, एल से क्या हो जाएगा, लेड। दोस्तों हम सिल्वर इसलिए नहीं यूज कर सकते हैं, करते हैं क्योंकि सिल्वर कॉस्टली होता है, इसलिए हम सिल्वर यूज नहीं करते हैं। तो दोस्तों जो trick है आपका क्या होता है, आप इजीली इसको प्रोनाउंसिएट कर, प्रोनाउंसिएट।
दोस्तों आप इजीली आप बोल सकते हैं कैटल, तो आपको इजीली कैटल याद रहेगा। सी से क्या हो जाएगा? कॉपर, ए से एल्युमिनियम, टीन, टी से टीन, एल से लेड। दोस्तों इसमें एक और ट्रिक है, अभी देखेंगे। ये जो आपका टी और एल है, तो दोस्तों टी और एल किसके लिए यूज होता है? ये अगर आपसे पूछ दे कि सोल्डर का मटेरियल क्या होता है, तो क्या होता है? सोल्डर में मटेरियल टीन और लेड होता है। तो इस जो ट्रिक है, इस ट्रिक से आप दो का मटेरियल आप याद कर सकते हो, दो कंपोनेंट का, एक फ्यूज का और एक सोल्डर का। फ्यूज के केस में क्या हो जाएगा? कैटल, सी ए टी एल, और सोल्डर के केस में क्या हो जाएगा? केवल टी एल। तो टी एल का क्या हो जाएगा दोस्तों? T L material used in solder iron. और जो आप यहाँ पे सोल्डर आयरन का पिक्चर देख सकते हैं, इसमें क्या यूज होता है? टी और एल। टी से क्या हो जाएगा? टीन, और एल से क्या हो जाएगा? लीड, लेड। और आगे सी ए टी एल फ्रेंड, ये जो चारों कंबाइंड है किसमें यूज हो सकता है? This material used in fuse. ये चारों सी ए टी एल किसमें होता है? फ्यूज में होता है। यहाँ पे आप ये फ्यूज का पिक्चर देख सकते हैं। ये जो बीच में आपको स्ट्रिप वायर दिख रही है, ये क्या है? ये आपका फ्यूज है। ये जो मटेरियल है, फ्यूज वायर है, ये कॉपर, एल्युमिनियम, टीन और लेड से यूज होता है। जो सोल्डर आयरन है ये टीन और लेड मटेरियल से यूज हो सकता है। तो दोस्तों प्लीज़ आप कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel LEARNSWAY. Thank you for watching.